ओम शांति। आज 8 मई 2023 है। आज की साकार मुरली में बाबा ने कहा कि इस समय सब आत्माएं महादुखी हैं, सब ऑर्फन्स बन चुके हैं, सब सुख की तलाश में हैं। तो ऐसे समय पर हर आत्मा को हम सही पहचान दे सके, उन्हें उन्हें पिता और उनके कुटुंब से मिला सके, सुख में परिवर्तित कर सके उनके इस अनुभव को। इसके लिए आज बाबा हमें एक बहुत सूक्ष्म परख भी बता रहे हैं और क्या हमें करना है वो भी बता रहे हैं। तो जानते हैं आज की सेवा की विधि बाबा के अव्यक्त इशारों से। चारों ओर इच्छाएं बढ़ रही हैं, इच्छाओं के वश आत्माएं परेशान हैं। चाहे पदमपति भी हैं, लेकिन इच्छाओं से वह भी परेशान है। वायुमंडल में आत्माओं के परेशानी का विशेष कारण यह हद की इच्छाएं हैं। अब आप अपने बेहद की वैराग्य वृत्ति द्वारा उन आत्माओं में भी वैराग्य वृत्ति फैलाओ। आपके वैराग्य वृत्ति के वायुमंडल के बिना आत्माएं सुखी शांत बन नहीं सकती, परेशानी से छूट नहीं सकती। तो आज बाबा ने जो मुरली में दुख बताया है, अव्यक्त इशारों में बाबा ने उस दुख का हमें कारण बताया है। कारण है इच्छाएं। कितना भी बाबा ने कहा इस दुनिया के हिसाब से पदमपति क्यों ना हो, लेकिन अभी भी उसके पास हद की इच्छाएं भरमार हैं और वो इच्छाएं इतनी ज़्यादा है कि उन इच्छाओं के सामने प्राप्ति कुछ भी अनुभव नहीं होती है। और हद की इच्छाएं, भले कहने में आता है हद की इच्छा, लेकिन उसकी लिमिट कोई नहीं है। और बेहद की इच्छा एक ही होती है और वो एक बेहद की इच्छा सारी इच्छाओं को समाप्त कर देती है। वो बेहद की इच्छा आत्माओं के अंदर जागृत करने के लिए आज बाबा ने हमें जो सेवा बताई है वो है बेहद के वैराग्य वृत्ति के वाइब्रेशन फैलाना। जब ये हम खुद अनुभव कर सकते हैं कि इन प्राप्तियों में कितनी भी हो जाए ये प्राप्तियां, इन प्राप्तियों में कोई रस नहीं, तो अपने आप हमारी इच्छाओं की वो सारी लिस्ट ख़त्म हो जाती है, क्योंकि हमको पता चल जाता है कि इन प्राप्तियों को करने के बाद भी जीवन में कोई रस नहीं आएगा, क्योंकि ये क्षणभंगुर हैं। और इसीलिए कभी ना ख़त्म होने वाली इच्छा है, क्योंकि कोई भी प्राप्ति, कोई भी इच्छा पूर्ति हमेशा के लिए हमें सुख नहीं दे सकती है। तो सदा सुखी रहने के लिए बाबा हम आत्माओं को बेहद की प्राप्ति कराते हैं। बेहद की प्राप्ति करते ही हद की प्राप्तियों से वैराग्य आता है। यही वाइब्रेशन जब फैलेगा, जब आत्माओं को हम आत्माओं के चेहरों से रूहानी झलक, रूहानी फलक, रूहानी प्राप्तियों का नशा दिखाई देगा, तो दुनिया भर के सारे नशे उनको फीके लगेंगे और एक सेकंड में वो अपनी इच्छाएं और दुख के कारणों को छोड़कर बेहद के वैराग्य से बेहद की प्राप्ति के लिए अपने पिता को पहचान पाएंगी। यही सेवा हमें अपने स्वरूप से अब करनी है। ओम शांति।